हेलो भाई और स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे आज के यूरोपियन क्रिकेट टी टेन के पहले मैच के बारे में, जो कि ग्रुप डी का मैच आज पहला ही स्टार्ट होगा दोस्तों। तो और इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी कौन से प्लेयर कैसा खेलता है, सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड आपको अच्छी तरह से समझाऊंगा। बस वीडियो को आप लोग ना लास्ट तक देख लेना यार, ठीक है। और जो लोग भी मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दोस्तों, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें। मैं फाइनल वहाँ पे बैटिंग लाइनअप जो होता है, फाइनल जो प्लेइंग इलेवन है वहीं पे मैं दूंगा। और फाइनल टीम अगर खेलना चाहता हो तो टेलीग्राम में आपको मिल जाएगी। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं मैच के बारे में। मैच नंबर पहला ग्रुप डी का खेला जाएगा DRX और HT के बीच में, ठीक है। और टाइम रहेगा दोस्तों चार बजे मैच स्टार्ट होगा जैसा होता है। और वेदर की बात करें तो रेन के कोई चांसेस नहीं है। वेन्यू रहेगा वही करतमा ओवल का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सरफेस आपको देखने को मिलेगा हमेशा की तरह। दोस्तों टोटल यहाँ पे जो मैच हुए हैं वेन्यू रिकॉर्ड एक बार देख लें तो बयालीस मैच हुए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने अट्ठारह मैच जीता है, बैटिंग सेकंड ने यहाँ पे चौबीस मैच यहाँ पे विन किया है, ठीक है। बात कर लें दोस्तों यहाँ पे last head to head match आपको हर कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको अच्छी तरह से बता रहा हूँ, ठीक है। DRX और HT के बीच में एक last head to head match हुआ था नौ फरवरी को दो हज़ार बाईस को, ठीक है। उस पर जिसमें दोस्तों DRX की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ अट्ठाईस रन बनाए थे दस ओवर में, पाँच विकेट खोया था। और HT की टीम ने एक सौ एक रन ही बना पाया था दस ओवर में, ठीक है। तो DRX टीम मैच को जीती थी, जिसमें दोस्तों हमजा नियाज है पचपन रन किए थे, अहमद नबी ने तेईस किया था, जहमदुल्ला करके हैं, कमल हैं, उन्होंने चालीस किया था, आफरीदी यासीन ने दो विकेट लिए थे और आहद कुरैशी ने एक विकेट और कमरान अहमदजाई ने तीन विकेट लिए थे दोस्तों। तो ये मैच का कुछ सिनेरियो रहा था वहाँ का उस टाइम का, ठीक है। एवरेज बैटिंग स्कोर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो एक सौ से एक सौ बीस के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों सीधा बात कर लेते हैं DRX के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ से ओपन करेंगे अहमद नमी नियाज हमजा के साथ, ठीक है। अहमद नमी का देख सकते हो टी टेन के चौदह मैच में तीन सौ तिरसठ रन अट्ठाईस का एवरेज है। और नियाज हमजा टी टेन के चौदह मैच में एक सौ पंचानवे रन सोलह का एवरेज है। दोनों प्लेयर काफ़ी ठीक ठाक हैं। अहमद नमी सबसे अच्छा है, इनको ज़रूर टीम में ट्राई करेंगे, ठीक है। हमजा नियाज भी काफ़ी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद निसार हैं, टी टेन के दस मैच में एक सौ अट्ठासी रन है, छः विकेट इनके नाम है। साथ ही आपको दो ओवर ही करेंगे और वन डाउन बैटिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हो। ताबिश भट्टी है दोस्तों, इनके टीम का एकमात्र अच्छा और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर बोल सकते हो। टी टेन के चौदह मैच में एक सौ उनतालीस रन है, सत्ताईस का एवरेज है और पंद्रह विकेटें इनके नाम है, ठीक है। और काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा लेता है, ज़रूर टीम में ट्राई करना है इनको। कमरान अहमदजाई हैं दोस्तों, देख सकते हो टी टेन के दस मैच में एक सौ बारह रन दस विकेट इनके नाम है आपको दो ओवर की बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग भी दे सकते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर बनते हैं ये, डेथ में बॉलिंग करने आते हैं। उस्मान खान है दोस्तों, टी टेन के चार मैच में चार विकेट इनके नाम है, अच्छे प्लेयर हैं, दो ओवर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। वाहिद अब्दुल हैं, टी टेन के चौदह मैच में तिरालीस रन तेरह विकेट हैं, हर मैच में दो ओवर कराएंगे, इस मैच में भी दो ओवर करते हुए दिखेंगे, जरूर टीम में ट्राई कर लेना। अलेक्जेंडर हारोक हैं दोस्तों, टी टेन के तेरह मैच में बारह रन है, उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। आफरीदी यासिन है, टी टेन के चौदह मैच में छः रन ग्यारह विकेट है, हर मैच में दो ओवर कराते हैं, दो ओवर करा सकते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे। अमर जाहिर हैं दोस्तों, राइट हैंड बैट कराते हैं, विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे आपको, चौदह मैच में सैंतीस रन है, उतने इम्पैक्टफुल प्लेयर नहीं हैं, लेकिन आप विकेट कीपिंग सेक्शन से लेना चाहो तो ले सकते हो। सहराजाई अजमल है दोस्तों, right hand bat right arm fast bowling करते हैं, ठीक है। टी टेन का इनका रिकॉर्ड मिला नहीं है मुझे, तो मैं आपको जैसे मिलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। यहाँ पे कुछ और भी प्लेयर्स हैं जिनके रिकॉर्ड मुझे अभी तक नहीं मिले हैं, बाकी मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा जितने जैसे ही मिलते हैं, मैं ढूंढ रहा हूँ। स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों आपको आफरीदी यासीन, वाहिद अब्दुल करते दिखेंगे, डेथ में आपको कमरान अहमदजाई, वाहिद अब्दुल करते हुए बॉलिंग दिख जाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे HT के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ से ओपन करेंगे आ, गुलाम अब्बास भट्ट और खालिद आर मंगल। देख सकते हो गुलाम अब्बास भट्ट का right hand bat right arm off bowling कराते हैं। टी टेन के ग्यारह मैच में तीन सौ तिरसठ रन है, छत्तीस का एवरेज, चार विकेटें इनके नाम है। पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं और साथ ही बैटिंग से अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं, ठीक है। खालिद आर मंगल है दोस्तों, टी टेन के छः मैच में चौवन रन दस का एवरेज है, ठीक है। लास्ट मैच जो इनका हुआ था उसमें ये ओपन किए थे गुलाम अब्बास के साथ, तो शायद इस मैच में भी ओपन करें, बाकी फाइनल लाइनअप तो पता चल ही जाएगा। आहद कुरैशी है, ठीक है, टी टेन के दस मैच में एक सौ छियासी रन आठ विकेट इनके नाम है। दो ओवर के साथ साथ आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने करते हैं तो इम्पोर्टेंट पिक हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जाहिदुल्लाह कमल है, टी टेन के दस मैच में एक सौ तेरह रन ग्यारह का एवरेज है, ये भी बैटिंग से अच्छा कर सकते हैं, ठीक है, तो इनको भी ज़रूर ट्राई कर लेना। उसके बाद दोस्तों अनिकेत पुसै हैं, टी टेन के ग्यारह मैच में एक सौ पच्चीस रन चौदह का एवरेज है, बैटिंग अच्छी खासी कर लेते हैं, टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हो। Wahid Qureshi right hand bat right arm medium bowling कराते हैं, टी टेन के आठ मैच में छत्तीस रन छः विकेट इनके नाम है, हर मैच में आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं, ठीक है। बिलाल मसूद हैं, टी टेन के छः मैच में छः विकेट इनके नाम है, ये भी अपना पूरा पूरा दो ओवर कर, करेंगे और इम्पॉर्टेंट पिक ये भी हैं, ठीक है। जाकी कमल हैं, टी टेन के छः मैच में एक ही विकेट इनके नाम है, उतना अच्छा खासा इम्पैक्ट इनका देखने को नहीं मिलेगा, तो आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। अदनान सैयद हैं दोस्तों, टी टेन के छः मैच में चार विकेट है, ये भी एक से दो बार बॉलिंग अपना कराते हैं, हमेशा देखा हूँ मैं इनको, और ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, ज़रूर ट्राई कर लेना टीम में। उसके बाद दोस्तों ओबैदुल्ला सादिकी हैं, right hand bat right arm लेग स्पिन बॉलिंग कराते हैं। टी टेन के पाँच मैच में दो विकेट है। ये भी दोस्तों एक से दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए आपको दिखेंगे और चाहो तो टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर ये भी हैं। अरुण भाटिया हैं, तीन मैच खेले अभी तक ना बैटिंग ना बॉलिंग आई है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे बेंच के कुछ प्लेयर हैं, इनमें से मुझे एक ही प्लेयर का रिकॉर्ड मिला है, फैजल शाहबाद का, बाकी के प्लेयर का रिकॉर्ड नहीं मिला है। जैसे ही मिलता है मैं अपडेट कर दूंगा आप सभी को। यहाँ पे दोस्तों स्टार्टिंग के ऊपर बिलाल मसूद और अबीदुल्ला सिद्दीकी और आहद कुरैशी डालते हुए दिखेंगे। डेथ में आपको आहद कुरैशी, वाहिद कुरैशी और आपको बिलाल मसूद बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो ये तो हो गया दोस्तों एनालिसिस की बात। अब एक डेमो टीम आपको मैं बना के बताता हूँ। तो यहाँ बैटिंग सेक्स विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे ए पुश है और ए जाहिर और जेट कमल। दोस्तों जाहिर तो बहुत नीचे बैटिंग करने के लिए आते हैं तो मैं इनको प्रीफर नहीं करूँगा, बाकी आप चाहो तो इनको ले सकते हो। और पूछता है दोस्तों इनको आप टीम में ट्राई कर सकते हो, ये अपर मतलब पहले बैटिंग करने के लिए आएंगे या फिर आप चाहो तो कमल को भी ट्राई कर सकते हो, ये आपको विकेट कीपिंग भी देते हैं लगभग। तो अभी चाहो तो डिफरेंशियल ले सकते हो जेट कमल को, बाकी मैं पुस्तक के साथ जाऊंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बैटिंग सेक्शन से नबी मुझे चाहिए और दोस्तों यहाँ से निसार को मैं अपन टीम में लूँगा और अब्बास भी मेरे टीम में रहेंगे, ठीक है। आप दोस्तों हमजा नियाज को ले सकते हो, अच्छी भी खासी बैटिंग कर लेते हैं, इनको चाहो तो आप टीम में ट्राई कर कर सकते हो। और यहाँ पे हरूक है, हरकुक है, इनको मैं तो प्रीफर नहीं करूँगा। और मंगल है, इनको भी, ए जाहिर को भी प्रीफर नहीं करूँगा दोस्तों। यहाँ पे भाटिया है, इम्पोर्टेंट नहीं है, और एस भास्कर खेलते हुए तो इम्पोर्टेंट नहीं है। सीधा ऑलराउंडर सेक्शन में देखें तो दोस्तों आहद कुरैशी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, मसूद भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, अहमजदाई इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों यहाँ से, ठीक है। और बाकी वाहिद कुरैशी को आप लेना चाहो तो अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। और यू खान भी दोस्तों चार मैच में चार विकेट है इनके नाम, तो आप चाहो तो इनको एज ए डिफरेंशियल ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। ये हम जदाई खेलते भी हैं तो आ, उतने इम्पोर्टेंट नहीं है। एस अजमल भी इम्पोर्टेंट नहीं लगते मुझे अभी के लिए। दोस्तों सीधे बॉलिंग सेक्शन में आ जाता हूँ और अब्दुल को मैं दोस्तों यहाँ पे अपनी टीम में ज़रूर लूँगा। भाटी है इंपॉर्टेंट प्लेयर, यहाँ से भाटी को लेना है। और दोस्तों ए यासीन है, इनको देख सकते हो, उनका सिलेक्शन काफ़ी कम है लेकिन बॉलिंग काफ़ी अच्छी कराते हैं, तो इनको टीम में ज़रूर ट्राई कर लेना, इंपॉर्टेंट प्लेयर ये है। दोस्तों यहाँ से एक प्लेयर है जिसको हमें लेना है, ठीक है। तो मैं अभी के लिए प्रीफर करूँगा दोस्तों आप उस्मान खान के साथ जा सकते हो, ठीक है। उस्मान खान अच्छी बॉलिंग करा लेते हैं तो इनको अपना दो ओवर कराएंगे और साथ ही आपको बैटिंग भी अच्छा खासा दे सकते हैं ये आके, तो इनको टीम में ट्राई कर सकते हो। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपनी कैप्टनसी आप देना चाहो तो ठीक है, यहाँ पे आप कुरैशी को दे सकते हो, ठीक है, कुरैशी अच्छे प्लेयर होते हैं। यहाँ पे टी भट्टी को वाइस कैप्टनसी दे सकते हो या फिर के हमजदाई को भी अपनी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगी, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आप लोगों को सारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।